नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Deva Siloniya और आज मैं दोबारा आप सभी के सामने एक नई यूट्यूब वीडियो लेकर आया हूँ। आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप premiere pro के अंदर blur effect को कैसे यूज कर सकते हो, क्योंकि ये एक ऐसा इफेक्ट है जो आपको बहुत बार यूज करने की ज़रूरत पड़ती है। क्योंकि जो इस वीडियो को देख रहे हैं उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो यूट्यूबर होंगे और जो टेक की वीडियो बनाते होंगे, तो उनको कई बार पासवर्ड हाइड करने होते हैं, या आप कोई अगर बैंकिंग की वीडियो बनाते हो तो आपको उसमें भी कुछ हाइड करना होता है, मनी हाइड करनी होती है, जैसे आप कुछ दिखा रहे हो तो वो सारा आप कैसे blur कर सकते हो premiere pro के अंदर मैं आज आप लोगों को बताऊंगा। क्योंकि काइन मास्टर में एक सीधा सा इफेक्ट होता है वो आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन premiere pro के अंदर आपको कैसे यूज करना है वो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। अगर आपको काइन मास्टर का सीखना है तो उसके लिए मैं आपको एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, अगर आपको नहीं आता है तो मैं वो भी आपको बता दूंगा। फिलहाल के लिए अभी चलते हैं मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे, जहाँ पे मैं आपको premiere pro चला के उसके अंदर blur effect कैसे यूज करना है, उसके अंदर की फ्रेमिंग कैसे करनी है, उसके अंदर कहाँ पे blur ज़्यादा कम, उसके एनिमेशन कैसे कैसे आपको यूज करने हैं, वो सारी चीज़ें आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, वीडियो को शुरू से आखिर तक पूरा देखना। तो चलिए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे, और उससे पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर दो। तो अभी हम मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे आ गए हैं, जहाँ पे मैं आपको अभी premiere pro में मैंने एक अपना जो प्रोजेक्ट है वो ऑन कर रखा है। तो अभी मैं इस प्रोजेक्ट की मान लो इसके ऊपर मैं आपको बताता हूँ, यहाँ से मैंने इसकी ऑडियो डिलीट कर दी है ताकि आपको कोई डिस्टर्बेंस ना हो। तो अभी मैं इसके अंदर आपको बताता हूँ कि आपको blur effect कैसे यूज करना है। फिर सबसे पहले तो जैसे अभी इसके ऊपर लिखा हुआ है तो आपको यहाँ पे दोबारा से मैं करके दिखाता हूँ, आपको यहाँ पे blur लिखना है। जैसे आप blur लिखोगे तो एक तो ऊपर blur आता है, आपको ये नहीं ऑन करना है। आपको जो नीचे blur है ये वीडियो इफेक्ट के अंदर blur एंड शार्पनेस, इसको ऑन करना है। इसके ऊपर आप जैसे camera blur, channel blur, compound blur, इनमें से कोई सा एक यूज कर सकते हो। जैसे आप अगर कैमरा blur पे क्लिक करते हो तो आपका यहाँ पे कैमरा blur यहाँ पे आ जाएगा। जैसे आपका यहाँ पे कैमरा blur आता है तो आपका जैसे यहाँ पे मैंने gaussian blur पहले लगा रखा था, तो मैं अभी gaussian blur को डिलीट कर देता हूँ फिलहाल के लिए। तो यहाँ पे कैमरा blur हमारा आ गया है। कोई भी blur आप यूज़ कर सकते हो, मैं आपको सिर्फ दिखा रहा हूँ कि आपको कैसे कैसे वो यूज़ करना है। तो अभी इसके अंदर आपका जो प्रेजेंट ब्लरनेस है वो 25 है, तो आप इसको जितनी भी आपको करनी है आप यहाँ से इसको घटा बढ़ा सकते हो। अगर आपको 50 करनी है या फिर आपको ये कम करनी है, आपको या आप कर्सर से भी इसको कम ज़्यादा करके देख सकते हैं कि आपको कितनी करनी है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको किसी पर्टिकुलर एरिया पे अगर लगानी है तो आप ऐसे करके वो एरिया सेलेक्ट कर सकते हो और उस एरिया को आप यूज कर सकते हो। जैसे अगर आपको यहाँ पे सिर्फ चेहरा चेहरा blur करना है तो आपने यहाँ पे ये blur कर दिया है चेहरे चेहरे पे, तो आपको यहाँ से आप सिर्फ इसका blur यूज कीजिए तो आपका चेहरा चेहरा सिर्फ blur हो जाएगा। और उसके अलावा फिर आपको यहाँ से और भी जैसे ये है गोल वाला अगर आपको करना है राउंड वाला, तो ये भी आप यहाँ से blur कर सकते हो। आपको ये राउंड वाला जहाँ पे भी सिलेक्ट करना है वहाँ जाके आप इसको ऐसे blur कर सकते हो। और उसके अलावा आपका तीसरा है मास्किंग। अगर आपको यहाँ पे कुछ भी फ्री ड्रॉ करना है, मान लो आपका ऐसे एक एरिया है, ये एरिया सिर्फ आपको ऐसे blur करना है। तो आपको सिर्फ ये एरिया से आपने सेलेक्ट कर दिया और आप उसके बाद इस एरिया को blur कर दीजिए। अभी मैं इन दोनों को डिलीट कर देता हूँ फिलहाल के लिए, मास्क वन को और मास्क टू को दोनों को डिलीट कर देता हूँ। उसके अलावा सिर्फ हमारा एक मास्क ये रह जाएगा, ये वाला मास्क भी मैं डिलीट कर देता हूँ। तो अभी हमारा ये नॉर्मल जो blur है ये हो जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप इसके अंदर एनिमेशन कैसे लगा सकते हो। मान लो आप चाहते हो कि आपकी जो वीडियो शुरू में blur रहे और धीरे धीरे फिर ये क्लियरिटी पे आ जाए, तो आपको उसके लिए क्या करना है, आपको यहाँ पे वीडियो के बिल्कुल स्टार्टिंग में जाना है और आपको यहाँ पे की फ्रेमिंग करनी है। आपको यहाँ पे दिख रहा है ये जो है टोगल एनिमेशन बोलते हैं इसको, ये आप यूज़ कर सकते हो अपनी वीडियो के अंदर। तो आपको सिंपली यहाँ से टोगल एनिमेशन शुरू करनी है, तो आपको यहाँ से इसको स्टार्ट कर देना है और आप यहाँ पे अपनी ब्लरनेस जितनी भी आपको करनी है, मान लो आपको यहाँ पे थर्टी करनी है तो आपने यहाँ पे थर्टी कर दी। जैसे आप थर्टी कर दोगे तो आपकी शुरू हो जाएगी। उसके बाद आपको अपनी वीडियो को थोड़ा सा चलाना है। आप चाहते हो कि यहाँ आने के बाद ये जो आपका ब्लरनेस है ये ख़त्म हो जाए, तो आपको यहाँ पे दोबारा से टोगल एनिमेशन ऐड करनी है की फ्रेमिंग। तो उसके बाद आपको यहाँ से आपकी ब्लरनेस को ज़ीरो कर देना है। तो जब आप इस वीडियो को चलाओगे और आप चाहते हो कि फिर दोबारा से आपकी वीडियो ब्लर हो जाए, तो आपको दोबारा से यहाँ पे एनिमेशन लगानी है। और यहाँ पे आप चाहते हो कि अब की बार थोड़ी कम blur हो, तो आप यहाँ से जैसे मान लो पाँच कर दिया है, हल्की blur हो गई। उसके बाद आप यहाँ पे चाहते हो कि दोबारा से ओके हो जाए, तो आप यहाँ पे दोबारा से blur लगा दीजिए। अब आप इस वीडियो को देखिए, आपने इसके अंदर की फ्रेमिंग कर दी है। तो अब जब आप इस वीडियो को चला कर देखेंगे तो ये वीडियो थोड़ी सी और आपको इंटरेस्टिंग दिखेगी। देखिए शुरू में blur हुआ, फिर थोड़ा सा हल्का blur हुआ, फिर दोबारा से जैसे जैसे आपने एनिमेशन लगा रखी है वैसे वैसे ये blur होके कम ज़्यादा यहाँ पे हो रहा है। वो आपको यहाँ पे नीचे दिखाई भी दे रहा होगा कि आप यहाँ पे कितना blur इसको कर रहे हैं और कितना नहीं कर रहे हैं। तो वो यहाँ से आपने नीचे से आप इसको बढ़ा घटा भी सकते हो, जो आपकी नीचे दिख रही है ये ये सारी आपकी की फ्रेमिंग है, जो आपने अभी की फ्रेमिंग इसके अंदर की है, ये वो सारी वो है कि आपने यहाँ पे कितना blur किया है कितना नहीं किया है। आप यहाँ से भी इसको सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे आपको ये कम ज़्यादा करनी है तो आप यहाँ से भी इसको कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे इफेक्ट्स में जाना है, इफेक्ट्स में आपको ये यहाँ पे इफेक्ट्स मिलेगा, अगर यहाँ नहीं मिल रहा है तो आपको यहाँ विंडो पे जाना है और वर्क वर्क स्पेस में जाके यहाँ पे आपका इफेक्ट्स मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो आपका ये वाला जो विंडो है ये आपकी खुल जाएगी। यहाँ पे यहाँ नहीं खुलेगी तो आपकी यहाँ नीचे खुलेगी, ये एक जगह पे खुल जाएगी। और आपको फिर इफेक्ट कंट्रोल में आके यहाँ पे पहले इसको यहाँ से मान लो आपको यहाँ पे कंपाउंड blur करना है तो आप यहाँ पे कंपाउंड blur क्लिक कर लीजिए। मैं यहाँ से कैमरा blur डिलीट कर देता हूँ, ये हमारा कंपाउंड blur आ गया है। अब मान लो आपको यहाँ पे कंपाउंड blur करना है तो देखिए कंपाउंड blur ट्वेंटी हो गया, आप इसको बढ़ा भी सकते हो, आपको ज़्यादा जितना भी करना है आप वैसा blur इसको यहाँ से कर सकते हो। I hope आप लोगों को ये चीज़ें पसंद आई होगी। लेकिन एक चीज़ और मैं आपको बताता हूँ कि जो आपकी यहाँ पे ये कॉर्नर्स होते हैं, ये कई बार आपके यहाँ से आपको blur दिखाई देंगे कम ज़्यादा, तो आपकी जहाँ पे जैसे यहाँ पे आपको इन्वर्टेड blur करना है, बढ़ाना है, तो आप यहाँ से इन्वर्टेड blur इसको कर सकते हो। आपको जब gaussian blur के अंदर blur करना होता है, जैसे अभी मैं कैमरा blur को डिलीट कर देता हूँ। gaussian blur के अंदर जब आप blur करते हो तो आपके जो एजिज हैं वो आपके थोड़े सिंपल रहते हैं। अगर आपको ये शार्प करने हैं तो आपको यहाँ रिपीट एज पे करना है, तो आपके जो एजिज है वो भी blur हो जाएंगे। तो काइनमास्टर में इतना कुछ नहीं है जितना premiere pro के अंदर है। premiere pro के अंदर आपको इतना कुछ मिलेगा, आप हर चीज़ की एनिमेशन बना सकते हो, आप चीज़ों को कैसे लगा सकते हो, कैसे निकाल सकते हो, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे premiere pro के अंदर देखने को मिल जाएंगी। और ये बहुत ही बड़ा सॉफ्टवेयर है। और अगर आपको ये सॉफ्टवेयर सीखना है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हम इसकी जो क्लासेज हैं वो डेली डालते रहते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। और उसके अलावा अगर आपको premiere pro फ्री में कैसे डाउनलोड करना है वो भी मैं आपको इस वीडियो के एंड में बता सकता हूँ। और अगर आपको ज़्यादा जल्दी है तो आप यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। और अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए JAI HIND, VANDE MATRAM.